Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे treatment and management of a low blood pressure, कि जब किसी पर्सन का BLOOD PRESSURE काफ़ी कम हो जाता है तो वो कंडीशन को हम किस तरह से हैंडल करेंगे, कौन से मेडिसिन वगैरह यूज़ किए जाएंगे, तो उसके बारे में सीखते हैं डिटेल में ये VIDEO LECTURE के अंदर। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being 2.5 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series, VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फोन है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। आईफोन यूजर ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले मैं आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करवाता हूँ LOW BLOOD PRESSURE के बारे में। तो LOW BLOOD PRESSURE को मेडिकल टर्म्स के अंदर कहा जाता है Hypotension, कि आपका जो BLOOD PRESSURE नॉर्मल से जब कम हो जाता है तो वो कंडीशन हम कहते हैं कि Hypotension की कंडीशन है। और स्टेटिस्टिकली जब हम देखें तो आपका जो सिस्टोलिक BLOOD PRESSURE 90, कि यहाँ पे आप देख सकते हैं सिस्टेमिक 90 और डायस्टोलिक 60, इससे भी कम हो रहा है BLOOD PRESSURE, तो उसको हम डिफाइन करेंगे एज अ Hypotension की कंडीशन। और BLOOD PRESSURE के जो रीडिंग्स होते हैं सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक, तो उसके अकॉर्डिंग टू आपको ये वैल्यूज जो है वो याद रखनी है। एंड ये कंडीशन LOW BLOOD PRESSURE की कंडीशन कही जाएंगी कि जब BLOOD PRESSURE 90 60 से जो है वो कम दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे आप जो है वो सिग्नल्स देखिए तो नॉर्मल BLOOD PRESSURE के लिए ग्रीन सिग्नल आप देख सकते हैं कि जो 120 सिस्टोलिक होता है और डायस्टोलिक में 80 होता है कि जो मिलीमीटर मर्क्यूरी यूनिट के अंदर जो है वो मेजर किया जाता है। तो जो सीवियर केसेस होते हैं LOW BLOOD PRESSURE के, तो वो लाइफ थ्रेटनिंग बन जाते हैं, जानलेवा होते हैं, बिकॉज उसके कारण LOW BLOOD PRESSURE के कारण बॉडी के दूसरे ऑर्गन्स के ऊपर भी असर होती है। फिर नॉर्मल से लो में देखो आप कि जो येलो कलर दिखा गया है तो LOW BLOOD PRESSURE 90 एंड 60, अब उससे भी समझो कि कम हो रहा है, बहुत कम BLOOD PRESSURE लो हो चुका है कि उसका मतलब है 60-40, और उससे भी सीवियर और डेंजरस कंडीशन मतलब कि 50 या फिर 33 जितना रीडिंग दिखाई देना, सिस्टोलिक 50 डायस्टोलिक 33। तो सिस्टोलिक BLOOD PRESSURE की जो ऊपर का होता है टॉप नंबर जो कहा जाता है, और जो बॉटम नंबर होता है उसको डायस्टोलिक हम कहते हैं। तो इसका डायग्नोसिस जो है वो आप BLOOD PRESSURE मेजरमेंट के लिए जो डिवाइस आती है उससे जो है वो कर सकते हैं।
तो उसके रीजंस हम जानते हैं कि कौन से रीजंस के कारण Hypotension हो सकता है। देख तो प्रेगनेंसी, तो प्रेगनेंसी के अंदर समझो कि कुछ कॉम्प्लिकेशंस वगैरह है तो आपका Blood pressure जो है वो रिड्यूस हो सकता है। हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम में भी Hypotension हो सकता है। एंडोक्राइन प्रॉब्लम मतलब कि आपके जो हार्मोन्स प्रोड्यूस करने वाले जो अलग अलग ग्लैंड्स है वो अच्छे से काम नहीं कर रही है तो भी Blood pressure रिड्यूस हो सकता है। आपको डिहाइड्रेशन हो चुका है मतलब कि शरीर के अंदर पानी की कमी हो चुकी है, ब्लड लॉस हुआ है कि कोई एक्सीडेंटली अचानक से काफ़ी सारा ब्लड लॉस हुआ है तो भी आपका Blood pressure जो है वो रिड्यूस हो सकता है। सीवियर इन्फेक्शन की बॉडी के अंदर काफ़ी ज़्यादा इन्फेक्शन फैला हुआ है कि जिसको हम कहते हैं सेप्टिसेमिया। तो सेप्टिसेमिया के जो पेशेंट्स के अंदर भी आप देखोगे तो उनके अंदर एक LOW BLOOD PRESSURE का सिम्टम देखने को मिलेगा। फिर अचानक से कोई सीवियर एलर्जिक रिएक्शंस हुई कि जिसको हम कहते हैं एनाफाइलैक्सिस, तो ऐसे कंडीशन में भी LOW BP हो सकता है। And lack of nutrients in your diet, कि आपके खाने के अंदर प्रॉपर न्यूट्रिशंस वगैरह नहीं है तो भी ये कंडीशन जो है वो प्रोड्यूस हो सकती है। दूसरे कुछ रीजंस हम देखें तो बहुत लंबे समय तक आपने बेड रेस्ट किया था, low intake of salt in a body, कि आपके खाने में नमक जो है वो बहुत ही कम है। नमक की जो हमें बात करूँ तो प्रॉपर मात्रा में लेना ज़रूरी है। ज़्यादा लेने से Blood pressure के प्रॉब्लम होते हैं कि बीपी हाई होने के प्रॉब्लम्स होते हैं, और बहुत कम आप खाते हैं तो LOW BLOOD PRESSURE का भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो प्रॉपर ज़रूरी मात्रा के अंदर आपको सॉल्ट जो है वो लेना चाहिए कि जिसको नमक हम कहते हैं। न्यूट्रिशंस आपके बॉडी के अंदर काफ़ी पुअर न्यूट्रिशन है, माल न्यूट्रिशंस की कंडीशन है जिसको हम कहेंगे। डिक्रीज इन ब्लड वॉल्यूम की एक्सीडेंटली आपका ब्लड लॉस हुआ है और ब्लड लॉस के कारण आपका ब्लड वॉल्यूम भी कम हो चुका है तो भी BLOOD PRESSURE लो हो सकता है। Heart related problem and low heart rate के पेशेंट है, आप ब्रेडिकार्डिया आपको हुआ है तो भी BLOOD PRESSURE जो है वो कम हो जाता है। तो ये थी अलग अलग रीजंस कि जिसके कारण होता है LOW BP. अब सिम्टम्स देखो कि कौन से सिम्टम पर से हमें पता चलेगा कि पर्सन का BLOOD PRESSURE लो हो रहा है, कि बिकॉज आप उसको हॉस्पिटलाइज करके उसका BLOOD PRESSURE मेजरमेंट कराओ, उससे पहले जो है सिम्टम बेस भी डायग्नोस हो जानी चाहिए कंडीशन। तो एक तो सीजर्स डेवलप होना स्टार्ट होते हैं बॉडी के अंदर, कुछ लोगों के अंदर डायरिया वॉमिटिंग होता है और उसके बाद या फिर ये कंडीशन के साथ भी आपका BLOOD PRESSURE जो है वो डाउन हो सकता है। फिर थ्रस्ट, प्यास लगना, फटीग मतलब कि थकान और डिप्रेशन जैसे सिम्टम्स डेवलप होते हैं। हार्ट बीट्स आपके इरेगुलर रहते हैं, स्वेटिंग मतलब कि पसीना आता है और फीवर मतलब कि आपका बॉडी टेम्परेचर इंक्रीज होता है, स्किन जो है वो पेल कलर की हो जाती है, डिजीनेस फील करते हैं आप, हेडेक एंड फेंटिंग मतलब कि ऐसे चक्कर आना जैसा भी फील होगा आपको, वर्टिगो की कंडीशन, और आपको ऐसा लगेगा कि आप जो है वो गिर जाएंगे।
फेंटिंग जैसी कंडीशन होगी, नेक के अंदर स्टिफनेस देखने को मिलेगी and shortness and shallow of breath, breathing जो है वो आपके शॉर्ट हो जाएगी। तो ये अलग अलग सिम्टम्स देखने को मिलते हैं कि nausea, fainting, dehydration and unusual thirst. Dehydration can sometime cause blood pressure to drop, however dehydration does not always cause the low blood pressure. कैसा नहीं कि सभी टाइप के डिहाइड्रेशन के अंदर ब्लड प्रेशर लो होता है, बट ये जो एक सिम्टम डेवलप होता है कई बार डिहाइड्रेशन के दौरान। फिर हम देखें तो कंसंट्रेशन आप नहीं कर पाओगे अगर आपका ब्लड प्रेशर लो है, ब्लर विजन हो जाती है, कोल्ड जैसा फील होता है कि मतलब कि ठंड जैसा लगता है आपको, और स्किन पेल हो जाना, rapid and shallow breathing, fatigue जैसा condition, depression and some time unconsciousness, कि अनकॉन्शियसनेस कि पर्सन जो है वो कंप्लीटली अनकॉन्शियस हो जाता है। तो ऐसे अलग अलग सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। तो डायग्नोसिस कैसे होगा? तो सिंपल जो स्फिग्मोमैनोमीटर करके जो डिवाइस आती है कि जो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये कन्वेंशनल स्फिग्मोमैनोमीटर और ये डिजिटल वाला भी आप देख सकते हैं। तो जिससे मेजरमेंट होता है ब्लड प्रेशर का कि एक्चुअल रीडिंग पता चलता है कि कितना है। कि यहाँ पे आप देखो सिस्टोलिक 131 दिखा रहा है, डायस्टोलिक जो है वो 76 है। तो वैसे जब किसी पर्सन को Hypotension है तो वैल्यू 90 एंड 60 उससे भी जो है वो कम हो जाती है, जिसको हमने कहा Hypotension. अब ये कंडीशन को हम कैसे मैनेज करेंगे कि डायग्नोस हो चुका, ब्लड प्रेशर कम दिखा रहा है, तो मैनेजमेंट के अंदर TREATMENT का पहला स्टेप रहेगा कि होम रेमेडीज हम ट्राई करेंगे। कि होम रेमेडीज के समझो कि घर पे अचानक से किसी पर्सन को ऐसा हुआ है तो ज़रूरी है कि उसको स्टेबल किया जाए। तो प्राइमरी केयर के तौर पे होम रेमेडीज भी ट्राई की जाती है कि जब तक आप उसको हॉस्पिटलाइज ना करो। सेकंड जो है वो मेडिसिन्स, हेल्दी डाइट से भी होता है, न्यूट्रिशंस, एक्सरसाइज, योगा, ये सब अलग अलग ऑप्शंस रहते हैं TREATMENT के अंदर। कि लो ब्लड प्रेशर ना हो उसके प्रिवेंशंस के लिए एक्सरसाइज की जाती है प्रॉपर, योगा और मेडिटेशन से भी ब्लड प्रेशर जो है वो आप कंट्रोल कर सकते हैं। प्रॉपर न्यूट्रिशंस होने चाहिए आपके डाइट के अंदर, हेल्दी डाइट आप लेते हैं तो इससे जो है आप उसको मैनेज कर सकते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं होम रेमेडीज़। तो होम रेमेडीज़ के अंदर की use more salt if low BP. तो सॉल्ट जो है वो यूज़ करना चाहिए कि जिससे ब्लड प्रेशर जो है वो आपका प्रॉपर कंट्रोल में रहे कि अगर LOW BP है तो ही। जिनका ब्लड प्रेशर नॉर्मल है उनको तो प्रॉपर मात्रा में ही नमक खाना है, बट अगर ब्लड प्रेशर लो रहता है तो उस वक्त ये एक एडवाइस रहती है कि आप जो है वो सॉल्ट खा सकते हैं। कि यहाँ पे आप देखो होम रेमेडीज़ के अंदर लिखा है सॉल्ट, कि जिसके अंदर पर्सन जो है वो सॉल्ट वाटर देना चाहिए। सेकंड है कि expert usually recommend limiting your salt in your diet because sodium can raise the blood pressure. कि हम जानते हैं एक रीज़न कि नमक खाने से ब्लड प्रेशर जो है वो इंक्रीज होता है, बट कब? कि जब ब्लड प्रेशर नॉर्मल है, नॉर्मल ब्लड प्रेशर है, आपने सॉल्ट लिया है तो ब्लड प्रेशर जो है वो इंक्रीज होगा। बट ऑलरेडी जो है वो ब्लड प्रेशर डाउन है, काफ़ी डाउन है, तो उस वक्त सोडियम देने से ब्लड प्रेशर जो है वो इंक्रीज होगा, बट नॉर्मल करने में वो हेल्प करेगा। कि ब्लड प्रेशर समझो कि 60 था तो 30 जितना इंक्रीज करवा कर दिया है तो वो 90, और समझो कि सिस्टोलिक, सिस्टोलिक 90 था, डायस्टोलिक समझो कि था 60, तो समझो कि आप थोड़ा नमक वगैरह लेते तो उससे 120 80 के आसपास जो है वो फिर से ब्लड प्रेशर आ सकता है कि जो नॉर्मल हम कह सकेंगे कि जिनका कंटिन्यूसली ब्लड प्रेशर फ्लक्चुएशन रहता है, काफ़ी लो हो जाता है बार बार, तो ये एक आपको खास ध्यान कर रखना चाहिए। फिर दूसरे हम होम रेमेडीज़ के अंदर देखें तो आप तुलसी के पत्ते खा सकते हैं कि जिसको होली बसिल कहा जाता है, और बीट कि जिसका जूस निकाल कर आप ले सकते हैं, बीट रूट के जूस, कॉफ़ी वगैरह ले सकते हैं। कॉफ़ी के जो जिसके अंदर जो कैफीन होता है वो स्टिमुलेंट एक्शंस देता है, तो उससे भी फ़ायदा होता है LOW BP के अंदर। ल्यूकोराइस के रूट आप खा सकते हैं, रेजिन्स यूज़ करते हैं लोग, फिर नींबू पानी आप ले सकते हैं, रोज़मेरी आप खा सकते हैं, आलमंड एंड मिल्क रेगुलर लीजिए, सॉल्ट वाटर एंड कैरेट का जूस। तो ये सब हो जाते हैं home remedies for low blood pressure. अब सॉल्ट वाटर की हम बात करें तो we can raise low blood pressure by drinking water and eating more salt. कि पर्सन का ब्लड प्रेशर जो है वो लो है काफ़ी, 90-60 जैसे हमने बात की तो वो हो गया लो ब्लड प्रेशर। तो सॉल्ट वाटर देने के बाद उसका ब्लड प्रेशर जो है वो आप एटलीस्ट इंक्रीज करवा सकते हैं और ये कंडीशन को आप इमरजेंसी में मैनेज कर सकते हैं इस तरह से। तो सॉल्ट वाटर जो है वो हेल्प करेगा कि during the emergency we can give the salt water to patient to increase the blood pressure. फिर उसके बाद जो रेगुलर जो रेमेडीज़ वगैरह है वो जो है वो हम कर सकते हैं कि उसके अंदर मेडिसिन्स, तो मेडिसिन्स को हम देखें तो फ्लूड्रोकॉर्टिसोन के जो मेडिकेशंस आते हैं पॉइंट वन मिलीग्राम, तो ये टैबलेट जो है वो प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है, तो प्रॉपर हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स के सुपरविजन के अंडर में ही यूज़ होता है। मिडोड्राइन करके जो टैबलेट्स आते हैं, मिडोड्राइन हाइड्रोक्लोराइड की जो दो दशमलव पाँच milligram two point five M G का ये टैबलेट आप देख सकते हैं कि यूजुअली लोअर डोज से ही स्टार्ट किया जाता है कि एक टैबलेट और ज़रूरत पड़ने पर ही दिन में टू टैबलेट्स। पायरिडोस्टिग्मिन का ऑप्शन रहता है, कैफीन, इरिथ्रोपोइटिन, एस्पिरिन, Non steroid anti inflammatory drug में से, बट यूजुअली जो ये सब मेडिकेशन इसमें से किसी भी एक मेडिकेशन को पेशेंट को प्रिस्क्राइब किया जाता है। कि सबसे पहले जानते हैं फ्लूड्रोकॉर्टिसोन के बारे में। तो fludrocortisone is a low blood pressure, is for low blood pressure while standing up. कि जब आप खड़े होते हैं, कि स्टैंडिंग अप, क्या आप खड़े होते तब BLOOD PRESSURE लो हो जाता है, तो उस वक्त ये मेडिकेशंस प्रिस्क्राइब की जाती हैं। This corticosteroid help to control the amount of sodium and fluid in body. कि सोडियम काफ़ी कम हो रहा है तो उसका वो भी एक रीज़न बनता है BLOOD PRESSURE लो हो जाने के लिए, और फ्लूइड का बैलेंस कम हो जाना तो उसके कारण कि BLOOD PRESSURE डाउन हो जाता है। तो उसकी कंडीशन के अंदर ये 100 माइक्रोग्राम, ये खास देखो उसकी स्ट्रेंथ खास देखने की, मिलीग्राम में होगा तो 0.1 मिलीग्राम, और यूनिट समझे कि माइक्रोग्राम है तो 100 माइक्रोग्राम के ये जो टैबलेट्स है वो पेशेंट को प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। एंड यूजुअली उसका जो डोज है वो लोअर डोज से ही स्टार्ट की जाती है कि ये मेडिकेशन सिर्फ एक ही टाइम जो पेशेंट लेता है तो इनफ रहता है, और रेगुलर BLOOD PRESSURE चेकअप करता रहना चाहिए कि जब ये मेडिकेशन स्टार्ट हो। This drug will boost the blood volume which help in raise the blood pressure. तो फ्लूटोकॉर्टिसोन कैसे काम करेगा कि ये मेडिकेशन देने से वो क्या करता है कि ब्लड वॉल्यूम को इंक्रीज करवाता है। तो आपने जब कोजेस के अंदर देखा होगा कि उसमें मैंने आपको एक रीज़न बताया था कि BLOOD PRESSURE लो होने में एक रीज़न है कि ब्लड वॉल्यूम डाउन हो जाता है। तो ऐसे मेडिकेशन देने चाहिए कि जो ब्लड वॉल्यूम को इंक्रीज करवाए। तो उसके लिए एक चॉइस है हमारे पास ये फ्लूड्रोकॉर्टिसोन की जो एक स्टेरॉइडल मेडिकेशन है। मिडोड्राइन देखे तो midodrine is often considering as a low blood pressure medicine because it is for the people with chronic orthostatic hypotension, कि जिनका बार बार BLOOD PRESSURE जो है वो डाउन हो रहा है, कि क्रोनिक ऑर्थोस्टेटिक Hypotension है, तो उनके लिए ये मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। And it work by restricting the ability of blood vessels to expand which raise the blood pressure. कि BLOOD PRESSURE इंक्रीज करवाने के लिए जो रिस्पॉन्सिबल जो ब्लड जो हमारे ब्लड वेसल्स का एक रोल होता है, कि मैं आपको सिंपल यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट समझाता हूँ कि ये जो है वो नॉर्मल ब्लड वेसल है और इसका ये नॉर्मल वाला डायमीटर है। अब समझो कि ये एक्सपेंड होती है तो उसका डायमीटर जो है वो इंक्रीज होगा। कि हमें पता है कि जब डायमीटर जो है वो इंक्रीज होता है, कि पानी का जो पाइप है उसमें समझो कि डायमीटर हम कर कम कर देंगे तो जो फोर्स है प्रेशर है वो अच्छा मिलेगा, बट जैसे ही वो डायमीटर इंक्रीज हो जाता है प्रेशर जो है वो रिड्यूस हो जाता है। तो ये मेडिकेशन क्या करती है, जो ब्लड वेसल्स एक्सपांड होती है वो एक्सपांड होने से उनको रोकेगी कि ब्लड जिससे जो ब्लड प्रेशर क्या होता है कि कई बार ये वेसल्स इस तरह से एक्सपांड हो जाते हैं, उनके डायमीटर बढ़ जाते हैं तो प्रेशर रिड्यूस हो जाता है कि जिसको हम कंसिडर करते हैं लो ब्लड प्रेशर। तो मिडोड्राइन क्या करेगा, ये वाली जो प्रोसेस होती है उसको प्रिवेंट करवाएगा, जिससे क्या होगा कि ब्लड वेसल का जो डायमीटर है वो इस तरह से एक्सपांड नहीं होगा और ब्लड प्रेशर जो डाउन होता था उसके जगह ब्लड प्रेशर जो है वो आपका नॉर्मल रहेगा। तो इस तरह से मिडोड्राइन काम करता है। फिर पायरिडोस्टिग्मिन की हम बात करें तो पायरिडोस्टिग्मिन क्या करता है, इंप्रूव करता है muscle strength in patients with a muscle disease, जिनको मसल्स रिलेटेड प्रॉब्लम है तो उनके अंदर मसल स्ट्रेंथ इंप्रूव करवाते हैं, जैसे कि myasthenia gravis. And it functions by preventing the breakdown of natural substance acetylcholine in our body, कि हमारी बॉडी के अंदर आज जो एसिटाइलकोलिन है, एस सी एच जो हम कहते हैं, तो उसका जो ब्रेकडाउन जो है वो प्रिवेंट करवाता है कि जिससे मसल्स की जो स्ट्रेंथ है वो बनी रहती है और उनकी स्ट्रेंथ इंक्रीज होती है। And acetylcholine is necessary for healthy muscle function, therefore this drug help to relieve our fatigue, common symptom of low blood pressure. Pyridostigmine क्या करेगा कि जो फटीग थी, थकान की जो कंडीशन थी, उसको जो है वो, अ, ट्रीट करेगा। तो ये था पायरिडोस्टिग्मिन की, जिसके स्ट्रेंथ आप देख सकते हैं कि 60 मिलीग्राम, यूजुअली 60 मिलीग्राम जो है वो पेशेंट को वंस अ डे जो है वो दिया जाता है कि दिन में एक ही टैबलेट जो है वो इनफ रहती है, ज़रूरत पड़ने पर ही दो मेडिकेशंस प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। फिर कैफीन की हम बात करें तो जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम स्टिमुलेंट है, तो it is a temporary stop the drowsiness and restoring alertness, की जो ड्रॉसीनेस एक सिम्पटम बनता है, डिजीनेस जैसा फील होता है कि जब आपका ब्लड प्रेशर लो होता है तो उस वक्त ये कैफीन जो है वो हेल्प करता है। And it is also relax the smooth muscles and stimulate the cardiac muscle and useful in treatment of some headache headache जो माइग्रेन्स टाइप के हेडेक कहते हैं हम, उसमें भी ये हेल्प करता है। And caffeine can cause a temporary short term dramatic rise in your blood pressure, कि जब आपका ब्लड प्रेशर लो गया है तो उसको टेम्पररी इंक्रीज करवाने के लिए, ये खास बात समझिए कि जब आपका परमानेंट इलाज नहीं होता हॉस्पिटलाइज करने के बाद, तब तक पेशेंट को जो वो स्टेबल रखने के लिए और उसकी जो लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन प्रोड्यूस ना हो उसके लिए कैफीन जो है वो देना ज़रूरी बनता है कई बार कि जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम को स्टिम्युलेट करता है। फिर ये वाला जो इंजेक्शन आता है इपोफिट करके, कि जिसके अंदर इरिथ्रोपोइटिन इंजेक्शन है, कि आपको समझे कि कोई भी ब्रांड मिले बट आपको ये खास उसका सॉल्ट कंपोजिशन याद रखना है कि इरिथ्रोपोइटिन इंजेक्शन। तो erythropoietin is recommended for low blood pressure treatment if the cause of low BP is anaemia, कि अगर किसी पर्सन का ब्लड प्रेशर डाउन होने का रीज़न एनीमिया है, एच बी कम है, आरबीसी की मात्रा कम है तो ऐसे पेशेंट्स को इरिथ्रोपोइटिन के इंजेक्शन दिया जाता है। And erythropoietin is the best choice to increase the RBC and thus raise in a blood pressure. तो इसके अलग अलग यूनिट्स के अंदर अवेलेबल होती है कि ये और ten thousand international unit as well as ये चार थाउजेंड इंटरनेशनल यूनिट, और यूजुअली जो है वो प्री फिल सीरीज के रूप में ये अवेलेबल होता है कि यहाँ पे आप देखो पी एफ एस लिखा है कि प्री फिल्ड सीरिंज, कि ऑलरेडी सीरिंज के अंदर मेडिकेशंस का जो सिंगल डोज होता है वो फिल किया ही होता है, और ये खासकर आपके हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स के एडवाइस के अकॉर्डिंग टू दिए जाते हैं। तो ये था हमारा special VIDEO LECTURE about the treatment and management of a low blood pressure. Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस कर सकते हैं study material, test series, VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करेंगे, आईफोन यूजर ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। Good luck and all the best.